Pakistan में पीएम की कुर्सी पर imran khan के दिन पूरे हो चुके हैं। विपक्ष अब imran khan के जाने का इंतजार कर रहा है, तो वहीं इमरान को लगता है कि वो अब भी अपनी कुर्सी बचाने में कामयाब हो जाएंगे। वैसे इमरान का इस समय लगातार कमजोर पड़ते दिखाई दे रहे हैं। बहुमत का आंकड़ा उनके हाथ से फिसलता दिख रहा है, लेकिन इसके बावजूद इमरान कुर्सी छोड़ने को तैयार नहीं है। तो क्या होगा imran khan का अगला सियासी कदम, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
पाकिस्तान में पीएम की कुर्सी पर imran khan बस एक या दो दिन के मेहमान हैं। विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव से बचने का कोई रास्ता imran khan को दिखाई नहीं दे रहा है। सरकार जाती देख इमरान को अब जनता की याद आ रही है। वो लगातार अपनी आवाज पाकिस्तानी अवाम तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, रोज नए खुलासे करते हैं, लेकिन नैया को उनके अपने ही डुबोने पर तुले हुए हैं। उनकी सरकार के सहयोगी दल साथ छोड़ रहे हैं। imran khan की सरकार अल्पमत में आ चुकी है। ये imran khan भी जानते हैं कि वो बाजी हार चुके हैं, लेकिन वो अंतिम बोल तक लड़ने की बात कर रहे हैं। imran khan क्रिकेट के खिलाड़ी रहे हैं, पाकिस्तान में उनसे बड़ा खिलाड़ी नहीं हुआ, लेकिन खेल का मैदान और राजनीति के मैदान में बहुत अंतर होता है। यहाँ गेंद किस दिशा से आएगी, इसका भी अंदाजा लगाना मुश्किल होता है। इमरान की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी पीटीआई को भी एहसास हो चुका है कि मुकाबला हारा जा चुका है। इमरान बस पैंतरे दिखा रहे हैं। इमरान के हर पैंतरे को पाकिस्तानी विपक्ष और पाक सेना नाकामयाब कर रही है। पाकिस्तान में रविवार का दिन बेहद अहम है। इस दिन पाकिस्तान संसद में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा शुरू होगी और इसी दिन मतदान भी हो सकता है। अब सबकी नजरें इस बात पर हैं कि imran khan अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग से पहले इस्तीफा देंगे या फिर वोटिंग के बाद उनकी सरकार जाएगी, क्योंकि तीन सौ तैंतालीस सदस्यों वाली पाकिस्तान असेंबली में बहुमत का आंकड़ा एक सौ बहत्तर है और इमरान के समर्थकों की संख्या एक सौ चालीस के पार भी नहीं पहुंच पा रही है, जबकि विपक्ष को दो सौ से ज्यादा सांसदों का समर्थन मिल चुका है। इमरान दावा कर रहे हैं कि आर्मी उन्हें हटाना चाहती है, लेकिन आर्मी ने साफ कर दिया कि वो ना तो इमरान के साथ है और ना ही उनके खिलाफ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यानी पीपी के नेता बिलावल भुट्टो ने कहा कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए इमरान को जल्द इस्तीफा दे देना चाहिए, जिससे नई सरकार पाकिस्तान की आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए नीतियां बना सके। DB live की रिपोर्ट।